नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आपके साथ डिस्कस करूंगा Hp Gk का सेक्शन जो HP secretariat clerk में पूछा गया था। जो क्वेश्चन है हमारा, जो पहला क्वेश्चन है Hp Gk का, वो है बाशेश्वर महादेव मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, कुल्लू में स्थित है। अगर आपने कुल्लू टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था यह भी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हिमाचल प्रदेश में शोनितपुर आधुनिक सराहन की स्थापना किसने की। जो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, बाणासुर ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, ये बोल रहा है कि किस वर्ष पहला जनजातीय त्यौहार फुलाइच मनाया गया था, जो कि किन्नौर में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर ऐसा माना जाता है कि द्रौपदी का दाह संस्कार किया गया था, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा तांडी, ठीक है, जहाँ पे चंद्रा और भगा नाम की दोनों नदियाँ मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हिमाचल प्रदेश में कौन सा नाला चिरगांव के निकट पब्बर में मिलता है, कौन मिलता है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा आंध्रा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है फिफ्टीन है हमारा Hp Gk का है, जो हिमाचल प्रदेश की ऊना जिले की पहाड़ियाँ है, कैसी है, वह है Shivalik, option A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटीन क्वेश्चन है हमारा, चुराह तहसील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, ऑप्शन आपके सामने है, जो इसका आंसर हो है ऑप्शन डी हो जाएगा चंबा में है चुराहा, ठीक है, option D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, नांगल बांध चुरूर रेल लाइन की लंबाई कितनी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन है, सेना मुख्यालय किस वर्ष स्थायी रूप से हिमाचल प्रदेश में स्थापित हुआ था, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा अठारह सौ चौंसठ में हुआ था, इसका answer option A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट है उन्नीस, कौन सी पुस्तक यशपाल ने नहीं लिखी, कौन सी नहीं लिखी है ऑप्शन में से, जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा धरती है बलिदान की, और नहीं लिखी है, बाकी सभी लिखी है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कांगड़ा केंद्रीय सहकारी बैंक का मुख्यालय है कहाँ है, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा धर्मशाला में है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है ट्वेंटी वन, सोलन जिले में शिल्ली वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना किस वर्ष हुई है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी थ्री में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू सवाल है, घेर को बढ़ावा देने वाली जनजातियां पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है, ऑप्शन है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा कांगड़ा घाटी में पाई जाती है, ठीक है, option B is the right answer. Next है हमारा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री है, जाखू का केंद्रीय विद्यालय मूलतः डैश के रूप में जाना जाता है, किसके रूप में जाना जाता है, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा ब्रिटिश पब्लिक स्कूल, ठीक है, is the right answer, option D is the right answer. Next है ट्वेंटी फोर, बाघल राजसी राज्यों के लोगों ने अपने मुखिया के विरुद्ध विद्रोह किया था, कब किया था? ऑप्शन है हमारे सामने, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा 1905 एडी में किया था इसका, option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट है हमारा 25, हिमाचल प्रदेश विधानसभा का प्रथम सचिव कौन था? कौन था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एन सी नंदी, ठीक है, option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट है 26 क्वेश्चन है हमारा, 1811 में बुशहर के राजा के रूप में केहरी सिंह का उत्तराधिकारी कौन था? ऑप्शन में से आपको जिसका राइट आंसर हो जाएगा 26 का option B is the right answer, Nander Singh, ठीक है, option B is the right answer. Next हमारा 27 क्वेश्चन है, मुगल सम्राट अकबर के समकालीन चंबा का शासक कौन था? कौन था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रताप सिंह वर्मन, ठीक है, option D is the right answer. Next है 28 सवाल है हमारा, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में कौन सा किला स्थित नहीं है? कौन सा नहीं है ऑप्शन में से? Option D is the right answer, Mahal Mauryan नहीं, option D is the right answer. Next है हमारा 29 है हमारा जो क्वेश्चन है, कांगड़ा का शासक कौन था जब एडी 635 में चीनी तीर्थयात्री हिनसांग ने वहां यात्रा की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऊटीटो, ठीक है, ये होते Hp Gk का सेक्शन, ठीक है। तो यह था HP secretariat clerk में पूछा गया जीके का सेक्शन। धन्यवाद।